तो भाई साहब ये जो आप AMPLIFIER देख रहे हो ये बहुत ही कमाल का AMPLIFIER बनवाया है किसी ने ऑर्डर पर, ठीक है। हमारे एक सब्सक्राइबर का मैसेज आया था कि सर हमें एक AMPLIFIER बनाना है, उन्होंने अपने हिसाब से बोला, जैसा हमने वैसा बना दिया है। जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें एक मॉड्यूल भी लगा हुआ है जिसको कहते हैं हम बिग डिस्प्ले मॉड्यूल। तो इसमें आप BLUETOOTH से भी, ऑक्स से भी, या फिर मिक्सर से, किसी से भी, चाहे कैसे भी सॉन्ग प्ले कर सकते हैं। तो जिस तरह से ये देखने में इतना लाजवाब है, उसी तरह से जो है इसको बनाया गया है एकदम बहुत ही अच्छे तरीके से। तो बात करेंगे इस AMPLIFIER की इस वीडियो के अंदर। बाकी अगर किसी को भी अपने हिसाब से AMPLIFIER बनवाना है तो वो हमसे कांटेक्ट कर सकता है, हमारा व्हाट्सएप कर सकता है हमारे नंबर पे, या फिर हमारे यूट्यूब चैनल पर देखकर कोई भी वीडियो की लिंक भेजकर हमसे कुछ भी बनवा सकता है, ठीक है। तो अब बात करते हैं, सबसे पहले इसको एक बार खोल कर देखते हैं, फिर उसके बाद मैं आपको जब ये ऑन करके दिखाऊंगा ना, ऑन करते ही ये इतना प्यारा लगेगा कि मेरे को भी इस AMPLIFIER के साथ प्यार हो चुका है, मेरा मन नहीं कर रहा है इसको देने के लिए, बट क्या करें, कस्टमर के लिए बनाया तो हमें देना पड़ेगा। तो ऐसे ही AMPLIFIER आगे भी आते रहेंगे। तो हम इसका जो बॉक्स है उसको ओपन करते हैं और धीरे धीरे आएंगे इसके अंदर, ठीक है। फिर बाद में मैं वीडियो में इसको ओपन ऑन करके भी दिखाऊंगा अभी। तो जैसे ही आप देखेंगे इसको ऑन, तब देखिएगा कि इसकी खूबसूरती किस तरह से डबल हो जाती है, ठीक है। तो बात करते हैं कि ये है 2000 WATT का AMPLIFIER BOARD, मतलब AMPLIFIER कंप्लीट, ठीक है। यहाँ पर दो लगे हुए हैं MV collection के, देखिए नाम पढ़ लीजिए, नाम बहुत ज़्यादा मैटर करता है, ठीक है। MV collection 1000 watt amplifier board, ये देखिए इधर, ये तो 2000 WATT के मोनो ब्लॉक लगाए गए हैं। इसमें 10 ट्रांजिस्टर इसमें इधर हैं, 10 ट्रांजिस्टर इसकी दूसरी साइड है जो कि नीचे की साइड है, तो इसलिए हमें यहाँ से इतना ही दिखता है। बाकी देखने में आपको देखेगा कि कितना ही प्रोफेशनल किसी तरह से वायरिंग करी गई है और किस तरह से इसको बिल्ड करा गया है, ठीक है। किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं छोड़ी गई है। अंदर देखेंगे आप तो इसमें देखिए दो हमारी मिड बेस ट्रिबल लगी हुई हैं, एक हमारा कॉपर ट्रॉयडल लगा हुआ है बहुत ही शानदार क्वालिटी में MV collection का, ठीक है। इसमें जो भी आपको सामान मिलेगा सारा कुछ MV collection का दिखेगा। अंदर देखिए, ये देखिए, ये डुअल SPEAKR PROTECTION है, ये भी MV collection की, ये लिखा हुआ हमारा trademark MV collection. Soft starter ये भी MV collection का, बोर्ड वो भी MV collection का, और जो हमारा ट्रॉयडल है सब कुछ MV collection का, जो सप्लाई है वो भी MV collection की। तो इस सप्लाई में हमने सिक्स कैपेसिटर यूज़ करे हैं 10,100, मतलब 10,000 UF 100 volt का, तो टोटल मिला के हो जाता है ये 60,000 UF, ठीक है। तो 60,000 UF हमारे हिसाब से इनफ है इस तरह के AMPLIFIER के लिए, जो कि 2000 WATT है। अगर हम इससे ज़्यादा हैवी बनाते हैं तो उसमें कैपेसिटर बढ़ाने की ज़रूरत पड़ती है, इसके लिए ये कैपेसिटर जो हैं वो इनफ हैं, ठीक है, क्योंकि ये 2000 WATT है। जो बड़े एम्पलीफायर्स होते हैं और ज़्यादा बड़े बनाने हैं, जो 3-3 4-4 या 5-5 हज़ार वाट के होते हैं, तो उसमें कैपेसिटर्स डबल कर दिए जाते हैं, लेकिन इसमें इससे ज़्यादा नीड नहीं है। तो किसी भी चीज़ को ओवरकिल करना या फिर बहुत ज़्यादा चीज़ें लगा देना और जिसका वो AMPLIFIER यूज़ भी ना कर पाए, उसका भी कोई फ़ायदा नहीं होता है। जिससे कि हम इसमें वही वही चीज़ लगाते हैं जो कि आपकी पॉकेट फ्रेंडली भी हो और क्वालिटी एक नंबर आए, बिल्कुल जिसे कहते हैं लाजवाब, ठीक है। तो देर ना करते हुए मैं एक बार इसको ऑन करके दिखा देता हूँ।
आप देखिएगा इसमें व्यू मीटर काम करता है सारा, ठीक है। और क्या कहते हैं, जो हमारा मॉड्यूल है इससे आप चाहें तो इससे चला सकते हैं, चाहे तो पीछे XLR connector दे रखे हैं उससे चला सकते हैं। तो अभी मैं आपको इसको ऑन करके दिखाता हूँ। ऑन करते ही इसकी खूबसूरती जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ये देखिए, ये जो हमारी मशीन है इतनी शानदार, ये देखिए ये ऑन हो चुकी है। ऑन होते ही ये जो होता है वो दिखाता है BLUETOOTH मोड। तो अगर आपको इसको क्या कहते हैं BLUETOOTH मॉड्यूल से नहीं चलाना है तो यहाँ से वॉल्यूम 0 करिए और पीछे से कनेक्ट कर दिए अपने XLR, तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। मिक्सर से बहुत अच्छा आउटपुट आएगा जैसा कि इसमें BLUETOOTH से आता है। बाकी इस टाइम काफ़ी ज़्यादा टाइम हो रहा है, रात हो रही है, तो इसलिए हमने इसको क्या कहते हैं चलाकर नहीं दिखाएंगे, इसका वॉइस टेस्ट नहीं कराएंगे। आवाज़ इसकी इतनी दमदार है कि आप जिसे कहते हैं ना, अगर आपने इसके सामने कॉलम के सामने इसको लगाकर खड़े हो गए तो आपको कुछ भी सुनाई नहीं देगा। इसका आउटपुट इतना तगड़ा आउटपुट है, बहुत ही अच्छा AMPLIFIER ये बिल्ड हुआ है, ठीक है। यहाँ पर BLUETOOTH मोड भी है, FM है, जो भी है, इक्वलाइजर इसमें अपना भी होता है। ये जो हमारा मॉड्यूल है इसमें अपना भी इक्वलाइजर है, तो बहुत ही शानदार आवाज़ आती है, ठीक है। तो अब इसको मैं थोड़ा सा चलाकर दिखा देता हूँ जिससे आपको थोड़ा व्यू मीटर की वर्किंग पता चल जाएगी। तो मैं इसको क्या कहते हैं कोई सॉन्ग प्ले करके सुनाऊंगा नहीं, हम सिर्फ सॉन्ग एक बार फ़ोन से कनेक्ट करके BLUETOOTH में प्ले करेंगे। तो जैसे यहाँ से हम वॉल्यूम खोलेंगे तो उस हिसाब से जो व्यू मीटर है वो डांस करेगा, ठीक है। तो अंदर भी एक बार देखिए, हमारे जो सॉफ्ट स्टार्टर वगैरह है सब कुछ ऑन हो चुका है। देखिए सॉफ्ट स्टार्टर में भी लाइट जल चुकी है और कितना ही सुंदर लगता है एकदम जैसे कोई रोबोट होता है ना, मतलब कोई कुछ कितना ही शानदार तरीके से डिज़ाइन करा हुआ है, ठीक है। तो मैं इसमें एक बार गाना प्ले करता हूँ कोई सा भी नॉर्मल सा। तो ये देखिए यहाँ पर मैं वॉल्यूम अप करूँगा और व्यू मीटर हमारा ये देखिए, तो एक चैनल हमने ऑन करा है इस साइड वाला, तो इस साइड वाला ही व्यू मीटर चलेगा। कोई भी जुगाड़बाजी इसमें नहीं करी गई है कि भाई कोई सा भी चल गया, जैसे कि आजकल लोग बनाकर दे देते हैं लोगों को पागल बनाकर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जितनी वॉल्यूम खोलूंगा उस हिसाब से व्यू मीटर जो है वो रिएक्ट करेगा। तो हाँ ये देखिए, तो इधर से मैंने इसको इस चैनल की जो आवाज़ है वो मैंने थोड़ी कम कर दी है। अब इस चैनल की भी थोड़ी सी खोलते हैं, ये देखिए। तो व्यू मीटर दोनों साइड बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करता है। जौन सी आप साइड आप यूज़ करेंगे उस हिसाब से ही जो है ये वर्क करेगा। तो ये है जो दोनों, ये जो टोन है जिनसे मैं बढ़ा रहा हूँ, ये वॉल्यूम के टोन है, ठीक है। यहाँ से आप बढ़ा सकते हैं, देखिए सारे कुछ कितने अच्छी तरह से वर्क कर रहा है, ठीक। तो ये जो वॉल्यूम है ये लो बेस है, मतलब आपको कितनी बेस चाहिए, बेस हो गया, ये हो गया मिड, ये हो गया हाई। ऐसे ही इस साइड है सेम, यहाँ पर लो, मिड, हाई और ये वॉल्यूम, ठीक है। तो ये है ऑन ऑफ का स्विच। तो अब इसकी जो मेन एक खास बात बता देता हूँ मैं, ठीक है। जैसे कि आप व्यू मीटर तो वर्किंग आप देख रहे हैं, ये देखिए, ठीक है, कितना ही <laughs> मेरे को सबसे जो अच्छा लग रहा है ना इसका, वो है इसकी सुंदरता, जो इसको देखने में जो कितना प्रोफेशनल और कितना ही शानदार लग रहा है देखने में।
वो सबसे ज़्यादा मेन बात है। और वर्किंग तो इसकी उससे भी ज़्यादा शानदार है ही। तो अब हम इसके दिखाएंगे कि लोग AMPLIFIER तो बना देते हैं लेकिन उन्हें ये नहीं पता होता कि ये सब चीज़ें लगती कैसे हैं, जो इसमें हैंडल्स हैं, जिसमें ग्रैब बार्स वगैरह होते हैं, वो कैसे लगती हैं। तो देखिए ये आगे होते हैं, ये इसलिए होते हैं मेनली, ये उठाने के लिए नहीं होते हैं मेनली कि AMPLIFIER को उठाना है, ये होते हैं इन सब चीज़ों को प्रोटेक्ट करने के लिए। जो आगे आपकी नॉब लगी हुई है कि कभी अगर आपका AMPLIFIER ऐसे सीधा उड़ जाता है तो ये जो है ये इसके बल आएगा, ना ही इस पर नॉब वगैरह या फिर कोई मॉड्यूल वगैरह कुछ भी ब्रेक नहीं होगा। इसी तरह से अब इसको पहले मैं ऑफ कर देता हूँ, फिर उसके बाद इसको थोड़ा घुमा कर दिखाता हूँ जल्दी से। तो ये देखिए इसी तरह से इसके जो ग्रैब रेल्स आते हैं वो पीछे भी होते हैं। देखिए पीछे से AMPLIFIER को इसी तरह ग्रैब रेल्स इसमें पीछे भी होते हैं। देखिए फैन भी चल रहे हैं, बहुत ही शानदार लग रहा है मेरे को देखने में ये। तो ऐसे ही इसमें पीछे भी ये प्रोटेक्टर्स लगे होते हैं, जिससे कि अगर AMPLIFIER को हम ऐसे सीधा खड़ा कर देते हैं तो भी आपके जो बनाना कनेक्टर हैं या भी कोई भी सामान लगा हुआ है या वायर वगैरह कुछ भी दबकर कटेगी नहीं और सब कुछ सेफ रहेगा। ये <laughs> लोगों को पता भी नहीं है जो यूट्यूबर बैठे हुए हैं ऐसे बनाने के लिए एम्पलीफायर्स। तो अब ये जो ग्रैब रेल्स हैं, मतलब ग्रैब रेल्स ये प्रोटेक्टर बोलेंगे इन्हें बेसिकली। तो जो प्रोटेक्टर्स हैं ये बहुत ज़्यादा काम आते हैं पूरे AMPLIFIER को प्रोटेक्ट करने में। अगर मान लीजिए AMPLIFIER आपके हाथों से गिर भी जाता है तो इसमें कुछ भी नहीं होगा, कुछ भी डैमेज नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकता है कि ये थोड़ा बहुत मुड़ जाए, इसके अलावा कुछ भी नहीं होगा। तो इतनी ही हैवी इसकी जिस तरह से इसकी बिल्ड है उसी तरह से अंदर एक चीज़ और मैं दिखा देता हूँ, जैसे कि इसमें मॉड्यूल ऐड कराया गया है तो कोई भी छोटी मोटी आईसी या कुछ भी यूज़ करके ऐसे हमने इसको पावर नहीं दी है। जो BLUETOOTH मॉड्यूल है हमारा उसको हमने पावर दी है एक प्रॉपर अडेप्टर लगाकर। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर 5 वोल्ट का अडेप्टर लगाया है जो कि फ़ोन चार्जर होता है। तो यहाँ पर पैसे खर्च होते हैं, इन चीज़ों में पैसे खर्च होते हैं, ठीक है। तो इसलिए हमारा थोड़ा सा महंगा होता है, छोटी छोटी चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। तो यहाँ पर जिससे कि कभी भी AMPLIFIER में हमिंग नहीं आएगी और इसकी जो BLUETOOTH पैनल है उसकी लाइफ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि इसको हमेशा रेगुलेटेड सप्लाई मिलेगी, ठीक है। तो ये थी आज की वीडियो। अगर कोई भी AMPLIFIER बनवाना चाहता है तो ज़रूर AMPLIFIER बनवाना। और जो इसका प्राइस है, सब कहते हैं कि भाई प्राइस नहीं बताते, तो इसका प्राइस जो है लगभग 20,000 के आसपास आता है। वो डिपेंड करता है कि आप इसमें क्या ऐड करवा रहे हैं या क्या ऐड नहीं करवा रहे हैं, ठीक है। तो 20,000 रुपये के से एक तरह से मान लीजिए 20,000 रुपये से स्टार्ट है। इसमें आप कुछ भी ऐड करवाएंगे या हटवाएंगे तो हटवाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। 20,000 रुपये के ऊपर अगर आप मॉड्यूल लगवाते हैं या फिर कोई और फीचर ऐड करवाते हैं या वाटेज बढ़वाते हैं, जो भी है, तो उसके अलग से चार्जेस हो जाते हैं। तो इतनी शानदार मशीन खरीदने के लिए आप MV collection को मैसेज कर सकते हैं या फिर कमेंट कर सकते हैं। अगर सब कुछ हमारा ब्रांड का अगर आपको अच्छा लगता हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, कमेंट में ज़रूर लिखना I love MV collection, क्योंकि हमें बहुत अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिलता है जब आप ऐसे हमें प्यार देते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर करना, लाइक ज़रूर करना, कमेंट करना मत भूलना।